Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है JAI HIND Reactions पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और एक लेटेस्ट वीडियो लेकर आए जिसमें आप देखेंगे पाकिस्तान की मशहूर महिला पत्रकार Arzoo Kazmi जी को, जो कि बात करेंगी ना सिर्फ हमारे प्यारा देश भारत के बारे में बल्कि हो रहे भारत में चुनावों के बारे में। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और बहुत मजा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियोस लाते रहे। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
भारत की भारत में जी सेकंड फेज शुरू हो चुका है इलेक्शंस का और हमारे कई दोस्त जो हैं वोट देकर आए हैं और उसके बाद उनकी पिक्चर्स भी उन्होंने लगा दी हैं वोट देने के बाद और सबको इंतजार है कि देखें कि किस तरह से जो है वो आगे बढ़ते हैं और इलेक्शंस के रिजल्ट तक कौन सी पार्टी जो है वो ज्यादा पावर में दिखाई देती है। हर तरफ से जितनी अपोजिशन पार्टीज हैं वो भी बात कर रही हैं, जो गवर्नमेंट में रह चुके हैं वो भी बात कर रहे हैं और हर तरफ से कोशिश की जा रही है। बल्कि राहुल के, के राहुल गांधी साहब ने तो ये तक कहा है कि जी जो पब्लिक है उनसे रिक्वेस्ट की है कि वो बाहर निकलें और वोट डालें। ये सब कुछ तो चल ही रहा है, साथ साथ Pm Modi की जो कोई स्पीच वगैरह होती है उसके ऊपर भी कई लोग जो हैं वो एतराज़ कर रहे होते हैं कि जी उन्होंने मुस्लिम्स को ये कह दिया वो कह दिया, लेकिन साथ साथ मोदी जी की इस किस्म की पिक्चर्स भी सोशल मीडिया पे काफी वायरल है जिसमें वो बहुत खुश और बहुत अच्छे से दिखाई दे रहे हैं दो मुस्लिम्स के साथ बैठकर। और मेरे ख्याल है कि जो लोग नेगेटिव कमेंट्स कर रहे हैं उनको थोड़ा सा अवॉइड करना चाहिए कि इस किस्म के कमेंट्स ना करें। बहरहाल अगर ऐसा कुछ होता और वाकई में Pm Modi ने मुसलमानों के खिलाफ काम किया होता या उन्होंने उन्हें मुस्लिम्स पसंद ना होते और वो उनसे तंग होते तो फिर ये गल्फ कंट्रीज जो हैं वो किस लिए प्राइम मिनिस्टर मोदी को बुला बुला कर अवार्ड्स दे रहे हैं और ना सिर्फ अवार्ड दे रहे हैं बल्कि उनके कहने से जम्मू कश्मीर में बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट भी होने जा रही है, जो कि सभी जानते हैं कि मॉल बन रहा है और क्या कुछ नहीं बन रहा। तो इस तरफ फिर यकीनन गल्फ कंट्रीज जो हैं वो ना जाती हैं और Pm Modi के साथ वो हमें खड़े दिखाई ना देते। लेकिन बहरहाल इलेक्शंस में बहुत कुछ होता है, लोग एक दूसरे को नीचा दिखाने की पूरी कोशिश करते हैं और पब्लिक को ये बताने की कोशिश करते हैं कि कौन सा लीडर सही है और कौन सा लीडर सही नहीं है। तो जाहिर है इसी चक्कर में जो है वो चाहे कांग्रेस हो चाहे कोई दूसरी पार्टी हो, वो यकीनन Pm Modi के खिलाफ बात कर रहे हैं। मैं ये नहीं कह रही कि हर हर कोई परफेक्ट होता है, परफेक्ट तो कोई भी नहीं होता, हर एक में कुछ ना कुछ कमी होती है, चाहे वो इंडिविजुअल हो चाहे वो आ, कोई कंट्री हो चाहे वो कंट्री की कोई गवर्नमेंट हो, हर एक में कोई ना कोई कमी होती है। और कोई एक सिंगल गवर्नमेंट सिंगल कंट्री या सिंगल इंडिविजुअल ऐसा नहीं है जो ये दावा कर सके कि वो बिल्कुल परफेक्ट है और वो जो कहता है वो बिल्कुल वही करके दिखाता है। सभी में कुछ ना कुछ कमी होती है, कुछ ना कुछ गलतियां होती हैं और उसी गलती से सीखकर अगर आगे बढ़ा जाए तो ज्यादा बेहतर है, अपने लिए भी अच्छा होता है, कंट्री के लिए भी अच्छा होता है। मेरे ख्याल है लोग इसी तरीके से आगे बढ़ेंगे। तो मुझे समझ नहीं आती कि गवर्नमेंट और अपोजिशन जो है वो हमारी जैसी कंट्रीज में, हिंदुस्तान पाकिस्तान की बात कर रही हूँ, कि अपोजिशन पार्टीज और गवर्नमेंट जो है आपस में लड़ते क्यों रहते हैं, ये आपस में मिलकर कंट्री के लिए कोई काम क्यों नहीं करते। क्या ही अच्छा हो कि गवर्नमेंट काम करे लोगों के लिए और अपोजिशन उसका साथ दे, बजाय इसके कि लेग पुलिंग होती रहे। लेकिन खैर उसकी अपनी एक ब्यूटी है, मेरे ख्याल है पूरी दुनिया में हो सकता है, यूरोप और अमेरिका में भी शायद अपोजिशन यही करती होंगी, लेकिन पाकिस्तान भारत में कुछ ज्यादा ही हो जाता है, इसलिए शायद हमें दिखाई भी ज्यादा देता है। बात करेंगे एक बार फिर हिंदुस्तान की, और हिंदुस्तान के एक बहुत ही ब्रिलियंट स्टूडेंट जो हैं उन्होंने जी दुबई में एग्जाम एक पास किया है और उसको कहा जाता है जॉइंट एंट्रेंस एग्जाम, यानी कि जेईई। और इसमें जी कहा यह जा रहा है कि सबसे टफेस्ट किस्म का इसके एग्जाम्स होते हैं और उसमें इन्होंने हंड्रेड परसेंट मार्क्स लिए हैं। पहले इन्होंने लिए थे 99.99 और उसके बाद इन्होंने कहा कि जी एग्जाम दोबारा देना है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज ये है इन स्टूडेंट की जो मैं बता रही हूँ आपको, इन्होंने ये दुबई में ये एग्जाम दिया है कि आ, ये मोबाइल बहुत कम यूज करते हैं, यानी कि जो स्टूडेंट्स हमने देखे हैं, जो आजकल हम आजकल के ज़माने में जो स्टूडेंट्स होते हैं हर वक्त, या बच्चे छोटे छोटे बच्चे हर वक्त मोबाइल इस्तेमाल करते रहते हैं और उसके बाद उनके मार्क्स नहीं आते या कम आते हैं या ज़्यादा टाइम अपना वो मोबाइल में ही कुछ ना कुछ टिकटॉक और ये वो देखने में स्पेंड करते हैं, इस वजह से पढ़ाई पे उतना ध्यान नहीं दे पाते। लेकिन पेरेंट्स भी रोकने में जो है नाकाम दिखाई देते हैं और बच्चे भी जो है वो बात नहीं सुनते, हमने यही देखा है। लेकिन ये स्टूडेंट जो है इनके बारे में यही बताया गया है कि ये बहुत कम अपना मोबाइल इस्तेमाल करते हैं और ज़्यादातर यही होता है कि अगर इनका कोई बहुत इंपॉर्टेंट कॉल हो किसी की तो फिर वो जवाब दे देते हैं, अदरवाइज उनकी मदर जो है उनको लोग फ़ोन कर लेते हैं अगर कोई मैसेज देना है या कुछ। खैर ऐसे स्टूडेंट्स भी आपको बहुत ही कम मिलेंगे कि जो मोबाइल बहुत कम यूज़ करते हो, ज़्यादातर तो बड़े हों छोटे हों कोई भी हो, सोते सोते भी मोबाइल उठाकर देखते हैं, सोशल मीडिया पे ही पाए जाते हैं लोग। लेकिन बहरहाल इनके जो इतने ज़्यादा इन्होंने हंड्रेड परसेंट मार्क्स लिए हैं वो भी यकीनन पेरेंट्स की मेहनत और पेरेंट्स की तवज्जो और वो सब हम कहेंगे कि यकीनन जब तक पेरेंट्स जो है वो फुल टाइम ना दें स्टूडेंट्स को या बच्चों को, तब तक ये इस तरह के रिजल्ट्स नहीं आते। लेकिन खैर बच्चे भी आजकल के ऐसे हैं जो बात नहीं सुनते, ये भी एक बहुत अच्छी बात है कि इन्होंने अपने पेरेंट्स की बात सुनी और आज इतनी प्राउडली जो है वो पूरी फैमिली के साथ इनकी पिक्चर जो है वो सोशल मीडिया पर वायरल है और लोग इनकी बात कर रहे हैं कि इन्होंने इतने ज़्यादा मार्क्स लिए हैं और बड़ा टफ किस्म का एग्जाम था लेकिन वो इन्होंने पास किया है। एक बार मैंने जैसे कहा कि 99.9 ऐसे करके कुछ इनके मार्क्स आए थे जो कि इनको लगा कि कम है। <laughs> मतलब हमारे यहाँ तो बेहोश हो गए थे हम लोग, हमें तो मेरे ख्याल है दो दिन के बाद होश में आता है कि अच्छा ये मार्क्स हमारे आए हैं। तो लेकिन ये कि बहरहाल इनको इतने मार्क्स मिले। मेरे तो पूरी लाइफ में सिर्फ एक बार 97 आए थे हंड्रेड में से पर्शियन में, और वो ऑप्शनल था पर्शियन कॉलेज में, तो मैंने ले लिया था पर्शियन के चलो पर्शियन पढ़ लेते हैं। तो मैंने वो ऐसे ही ले लिया था। तो उसके बाद जो है मेरे सिर्फ एक बार लाइफ में एक बार मेरे हंड्रेड में से नाइन्टी सेवन मार्क्स आए थे पर्शियन में, और उस पर मैं आज तक हैरान हूँ कि कैसे आ गए। लेकिन खैर बड़े बड़े देशों में छोटी छोटी बातें होती ही रहती हैं।
दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह Arzoo kazmi जी का अंदाज आपको काफी पसंद आया होगा और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा और इस वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा। तो जैसे कि आपने देखा, Arzoo kazmi जी ने बात की हमारे प्यारे देश भारत के बारे में और खासकर भारत में हो रहे चुनावों के बारे में। तो जैसे कि जानते हैं कि कई सारे लोगों ने अपने वोट डाल दिए, उसमें से हम भी एक हैं, हमने भी अपना देश के प्रति जो कर्तव्य है उसे निभा दिया है। तो जैसे कि आपने देखा, Arzoo kazmi जी ने बात की प्रधानमंत्री के बारे में और जैसे कि उनका बयान जो मुसलमानों के बारे में था वो पाकिस्तान में काफी बढ़ा चढ़ा के और ट्विस्ट करके यानी तोड़ मरोड़ के जो है वो बताया जा रहा है कि मोदी जी ने मुसलमानों के खिलाफ जो है वो बयान दिया है और जिसका फायदा ऑपोजिशन भी उठाने की कोशिश करी है। हम तो जानते हैं जो हमारे भारत की ऑपोजिशन है उसके पाकिस्तान के साथ कितने गहरे रिश्ते हैं और कितने प्यार और प्रेम से वो साथ में मिलके भारत की सरकार पे हमला बोलते हैं। बाकी मुझे ऐसा कुछ नहीं लगता कि मोदी जी ने स्पेशली मुसलमानों को टारगेट किया था। मोदी जी ने जवाब दिया था जो कांग्रेस अपनी मैनिफेस्टो में लेकर आई है इनहेरिटेंस टैक्स के बारे में, यानी कि जो हिंदुओं की विरासत है उस पर टैक्स लगा दिया जाएगा और उसका जो पैसा है वो मुसलमानों में, क्योंकि वही सबसे ज्यादा भारत में पिछड़े हुए हैं और वो पिछड़े हुए अपनी गलती की वजह से है, ना कि हिंदुओं की वजह से, पर उनका पैसा जो है वो मुसलमानों में बांट दिया जाएगा। तो इसके बारे में आपके क्या विचार हैं? आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके किसी लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।